नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आपका अपने टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज हम बात करेंगे ctet paryavaran evs की क्लास की बात करेंगे। ये चैप्टर नंबर दूसरा है आपका, जिसमें भोजन और स्वास्थ्य संबंधित यहाँ पे हम इस पूरे चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। और टारगेट हमारा ईवीएस में थर्टी ऑफ थर्टी का है, जो आपके एनसीईआरटी सिलेबस के अकॉर्डिंग आधारित रहने वाले हैं। और यहाँ पे सिलेक्शन 101% आपको मिलने वाला है, क्योंकि तैयारी लाजवाब हो रही है, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग हो रही है। और वो प्रश्न हम करते हैं जो प्रीवियस ईयर में पूछे जाते हैं और संभावित प्रश्न। तो इस भोजन स्वास्थ्य में पहले हम वो प्रश्न करेंगे जो आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। इसके बाद जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं उन प्रश्नों को भी बात करेंगे, ठीक है। तो सभी लोग आप लोग तैयार हो जाइए। चलिए शुरुआत करते हैं भोजन और स्वास्थ्य के बारे में। तो पहले भोजन फूड जो होता है, भोजन के घटक जो होते हैं, हमारे भोजन के घटक जिन्हें हम भोजन के मुख्य पोषक जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज, इसके अतिरिक्त भी हमारे शरीर में भी कई सारे चीज़ों की आवश्यकता होती है, ठीक है। इन चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले हैं और इन्हीं से संबंधित हम जो है प्रश्न करने वाले हैं। तो क्या आप सभी लोग तैयार हैं? तो आप सभी लोग तैयार हो जाइएगा इन सभी प्रश्नों को अटेंड करने के लिए। और अब जो प्रश्न करने जा रहे हैं ये सारे आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्न हैं, तो ध्यानपूर्वक समझना है और आप लोगों को फीडबैक करना है कि आप लोगों को किस प्रकार से पहले प्रश्न पूछे गए हैं और आगामी एग्जाम में क्या पूछे जा सकते हैं। तो यह प्रश्न पूछा गया था ctet 2019 में कि नारियल डली हुई किसी भी करी के साथ उबला हुआ टेपियोका निम्नलिखित में से किस क्षेत्र का प्रिय भोजन है। देखिए जब भी नारियल की बात करें, टेपियोका के प्रिय भोजन की बात की जाती है तो आपका कौन सा राज्य आ जाता है, कौन सा क्षेत्र आ जाता है? पश्चिम बंगाल, बिहार, तमिलनाडु या केरल। तो यह ctet में आया हुआ प्रश्न है, तो Kerala is the right answer, क्योंकि सभी लोग जानते हैं नारियल की बात आती है तो केरल का नाम अवश्य आ जाता है। इसके बाद अगले प्रश्न की बात करेंगे। निदान के पश्चात कोई डॉक्टर रोगी से कहता है कि उसके खून में हीमोग्लोबिन की कमी है, तो उस रोगी को आयरन की कमी को पूरा करने के लिए क्या-क्या खाना चाहिए। देखिए आयरन को कमी को पूरा करना है तो सबसे पहले देखिए आंवला होता है, हरी पत्तेदार सब्जियां, गुड़ होता है, ये आयरन के प्रमुख स्रोत होते हैं, ठीक है। हीमोग्लोबिन की कमी से रोगी को आयरन की कमी पूरा करने के लिए आंवला, पत्तेदार सब्जियां, गुड़ इत्यादि खाने का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि इन सभी स्रोतों में जो है आयरन की मात्रा जो है प्रचुर या अर्थात या पर्याप्त मात्रा में पाई जाती है। अगला प्रश्न जो ctet में पूछा गया है कि कोई डॉक्टर एक मरीज को खाने के लिए कुछ दवाइयाँ लिखता है और साथ ही गुड़, आंवला और हरी पत्तेदार सब्जियां जरूर खाने का सुझाव देता है, यह मरीज किस रोग से पीड़ित होगा। इस प्रकार के एक प्रश्न आना ही आना, यानी एक नंबर आपका कन्फर्म होना ही होना है। तो यहाँ पे हो क्या होगा, एनीमिया हो जाएगा।
क्यों हो जाएगा? क्योंकि गुड़, आंवला, हरे पत्तेदार सब्जियां कि मान हीमोग्लोबिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आपका एनीमिया रोग होता है, ठीक है। तो anaemia is the right answer हो जाएगा। और इसके लक्षण क्या होते हैं? <clears throat> कई बार पूछा भी जाता है। तो एनीमिया के लक्षण होते हैं सिर में दर्द होना, किसी कार्य में मन न लगना, थकान होना, ये सारे आपके एनीमिया के लक्षण कहलाते हैं। <clears throat> अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी रुके या इकट्ठा हुए पानी से हो सकती है? कई जगह बारिश का मौसम जब आता है पानी इकट्ठा होता है तो कौन सी बीमारी होती है? आप सभी लोग जानते हैं जब पानी इकट्ठा होगा तो मच्छर पैदा होंगे और मच्छर पैदा होंगे तो कहीं ना कहीं बीमार आपकी कौन सी बीमारी आएगी? मलेरिया नामक बीमारी आती है, ठीक है। और ये भी आप सभी लोग जानते हैं कि मलेरिया अर्थात बुखार उत्पन्न हो जाता है मच्छरों के काटने से। और निमोनिया जो होता है यह डिप्लोकोकस निमोनी नामक जीवाणु से होता है। और पोलियो विषाणु जनित चेचक भी विषाणु जनित रोग होता है। तो सारे ऑप्शंस को यहाँ पे ध्यान में रखना है क्योंकि कोई भी ऑप्शन से प्रश्न लिया जा सकता है, पूछा जा सकता है। इसके बाद बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मच्छरों द्वारा फैलने वाले रोगों का समुच्चय इनमें से कौन सा हो जाएगा? क्या आपका डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया है, मियादी बुखार, हैजा, चिकनगुनिया है, malaria, H I V AIDS, dengue की बात कर रहे हैं या H I V AIDS dengue की बात करें। ये दो बार पूछा गया है, इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यानपूर्वक समझिएगा। देखिए इनमें से जो मच्छरों द्वारा फैलने वाला जो रोग या रोगों का जो समुच्चय हो जाता है वो हमारा हो जाएगा डेंगू, मलेरिया और chikungunya is the right answer. सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी, ब्रदर्स, सिस्टर्स एंड टीचर्स, जिनका सपना है शिक्षक भर्ती में सिलेक्शन पाना, सभी का स्वागत अभिनंदन है। <clears throat> इसके साथ ही हम आ, जिनका सीटेट क्लियर नहीं हो रहा है, टीटी एग्जाम क्लियर नहीं हो रहा है, तो सभी लोग इस बार अवश्य क्लियर होगा। ध्यानपूर्वक समझना है, जो जो चीज़ें बताई जा रही हैं वो आपको फॉलो अवश्य करना है। दोस्तों राष्ट्रीय पारिचर्यिक रूपरेखा एनसीएफ 2005, नेशनल फ्रेमवर्क 2005 के अकॉर्डिंग निम्नलिखित में से कौन सी एक पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु या थीम होती है? तो सभी लोग जानते हुए होता है भोजन, फूड की बात कर रहे हैं, ठीक है। I hope सभी लोग समझ गए होंगे। बात करेंगे अगले प्रश्न की। दोस्तों नीचे दिए गए पदार्थों के कुछ समुच्चय में लौह तत्व प्रचुर मात्रा में होता है। तो लौह तत्व प्रचुर मात्रा में किन में किन में पाया जाता है? तो आप ये भी जानते समझते हैं, आप सभी लोग ज्ञानी सर्वव्याख्याता लोग हैं। लौह तत्व जिसमें आंवला, पालक, आंवला, पालक और गुड़, ये हम पहले भी बात कर चुके हैं। लौह तत्व अर्थात आयरन की बात हो रही। और लौह लवण से रक्त का हीमोग्लोबिन बनता है जो शरीर में ऑक्सीजन का संवाहक होता है। प्रश्न आ गया कि शरीर में ऑक्सीजन का संवाहक कौन होता है, तो वह होता है हीमोग्लोबिन। क्या करेंगे? हीमोग्लोबिन। यह क्या करता है? लौह तत्व की कमी से रक्त की यह क्षमता कम हो जाती है और इसी से अरक्तता, जिसे हम एनीमिया कहते हैं। एनीमिया को हिंदी में क्या कहते हैं? अरक्तता कहते हैं।
अगला प्रश्न देखिएगा, खाद्य संरक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा ठीक नहीं है? देखिए, खाद्य संरक्षण के लिए आलू चिप्स को संरक्षण किया जा सकता है, सेब जैम को किया जा सकता है, कच्चा आम अचार हो गया इसको भी किया, किया जा सकता है, लेकिन दूध और पनीर को ये जो है खाद्य संरक्षण में नहीं आता, यानी काफ़ी समय पर संरक्षण इसे नहीं रखा जा सकता। एक दो दिन तीन दिन आप जो है फ्रिज या कई चीज़ों गर्म करके रख सकते हैं, लेकिन आलू चिप्स, सेब जैम, कच्चा आम अचार ये ऐसा होता है जो अधिकतर दो चार छः महीने सालों तक चल जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न जो कि बहुत ही इंटरेस्टेड क्वेश्चन है, आइए जान लेते हैं आप लोगों का फीडबैक क्या मिलता है। प्रश्न है कि बच्चों के द्वारा सब्जी बाजार में इकट्ठी की गई निम्नलिखित सामग्री में उन्हें पहचानना है जिनके भीतर बीज होते हैं। अब बीज वाले समुच्चयों समुच्चय को हमें देखना है कि इसमें किसमें से बीज होते हैं। तो आपने देखा होगा टमाटर, नाशपाती, चीकू, भिंडी, करेला, खीरा, इन सारे में क्या होते हैं, बीज होते हैं। ठीक है, बाकी अन्य फलों में बीज नहीं होते। ठीक है, चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। दोस्तों, रीना आम पसंद करती है, वह इन्हें जोड़े के लिए संरक्षित करना चाहती है, तो निम्नलिखित में से कौन सा तरीका संरक्षण के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होगा? देखिए, आम का संरक्षण यहाँ पे किया जा रहा है, तो आम के संरक्षण के लिए सर्वाधिक उपयुक्त तरीका होता है आम पापड़ बना लेना। क्या बना लेना? अचार या आम पापड़ बना लेना सर्वाधिक उपयुक्त तरीका होगा आम को सुरक्षित रखने के लिए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित समूहों में उस समूह को चुनना है जिसमें खाना पकाने के तरीके या ढंग दिए रहते हैं। तो खाना पकाने के तरीके सबसे पहला क्या होता है, सेंक कर किया जा सक-, किया जाता है, तलकर भी किया जाता है, फिर भून कर भी खाना पकाया जा सकता है। ये तीन प्रकार हैं जिससे खाना पकाया जा सकता है, सेंक कर, तलकर और भून कर। इसके बाद आपका अगला प्रश्न है, इंटरेस्टेड क्वेश्चन है, ध्यानपूर्वक समझिएगा, ऐसे क्वेश्चन रिपीट होते हैं और evs में ज़्यादातर आप देखते होंगे कथन रिलेटेड कुछ ऐड कर दिया जाता है, सिंपल सा प्रश्न नहीं पूछा जाता, दो चार छः लाइन दस लाइन ऐड कर देंगे, यानी आपका टाइम वेस्ट करने के लिए सारी चीज़ें की जाती है। कम टाइम में कैसे आपको सटीक आंसर निकालना है। मीरा और दिव्या छोटी लड़कियां हैं। मीरा समोसे, कटलेट, डबल रोटी खाना पसंद करती है, जबकि दिव्या भोजन पसंद करती है जिसमें लौह तत्व की कमी है। मीरा और दिव्या को निम्नलिखित बीमारियों में क्रमशः कौन सी बीमारी हो जाएगी? अब देखिए, जो यहाँ पे समोसा खाएगा और कटलेट खाएगा, डबल रोटी खाएगा तो कहीं ना कहीं मोटापा होगा, तो मी, ए, मीरा हो जाएगी मोटापा पे। और लौह तत्व की अगर कमी है, ऐसा भोजन दिव्या करती है तो लौह तत्व की कमी से क्या होता है, एनीमिया रोग होता है। तो थर्ड ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, मीरा के लिए मोटापा और दिव्या के लिए एनीमिया हो जाएगा।
ठीक है, अरक्तता की बात कर रहे हैं। आइए बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, पके हुए चावल रेफ्रिजरेटर में अपेक्षाकृत लंबे समय तक परिचित किया जा सकते हैं क्योंकि, क्यों किया जा सकते हैं? क्योंकि कम तापमान पर क्या होते हैं, रोगाणु क्या है, निष्क्रिय हो जाते हैं। अगर तापमान अधिक होगा तो रोगाणु क्या होंगे, सक्रिय होते हैं, और कम तापमान होगा तो रोगाणु निष्क्रिय होते हैं। इसीलिए फ्रिज में जो है ये चारी सारी चीज़ें रखते हैं तो नहीं होती है, कारण यही होता है। अगला प्रश्न होता है दोस्तों, विटामिन ऐसे पदार्थ होते हैं जो, देखिए विटा-, विटामिन जो पदार्थ होते हैं वे होते हैं जो हीनता जन्य रोगों से बचाव के लिए थोड़ी मात्रा में आवश्यक होते हैं। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं, समझ लेते हैं और आपका फीडबैक जान लेते हैं। सभी कमेंट करते रहेगा। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, इस बार सी टेट एग्जाम को फतेह करना है तो आपका प्रत्येक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, सर्वमान्य है। साथियों, भारोत्तोलकों को प्रायः ज़्यादा मांसपेशियां और बॉडी मास बनाने की आवश्यकता होती है। इस उद्देश्य के लिए उन्हें ऐसा आहार लेने की आवश्यकता होती है जो किससे भरपूर होना चाहिए, जिस जो आपके प्रोटीन से भरपूर होना चाहिए। अधिकतर भारोत्तोलक हो गए, बॉडी बिल्डर क्या है, प्रोटीन शेक लेते हैं, आप लोग देखते होंगे प्रोटीन शेक। अगला है, निम्नलिखित में से किस वर्ग में प्रोटीन की प्रचुरता है? देखिए सबसे ज़्यादा प्रोटीन किस वर्ग में, तो सभी लोग जानते हैं सोयाबीन में सबसे ज़्यादा होती है, बयालीस से लेके चवालीस परसेंट प्रोटीन की मात्रा होती है सोयाबीन में। सोयाबीन, चना, मक्का, C option is the right answer हो जाएगी। ठीक है, क्योंकि प्रोटीन जो होता है शारीरिक वृद्धि की मरम्मत के लिए आवश्यक होता है। और प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो प्रोटीन की कमी से क्वाशियोरकर नामक रोग होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वाशियोरकर नामक रोग किसकी कमी से होता है? तो अभी हमने बताया प्रोटीन की कमी से होता है। इसके बाद अगला प्रश्न इंटरेस्टेड प्रश्न दिया गया है कि चावल को पॉलिश करने पर कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? आजकल देखते होंगे मार्केट में बिल्कुल चावल ले तो ऐसे चमकते हैं दूर से, उसका रीज़न उसमें पॉलिश की जाती है। और पॉलिश करने से चावल में एक ऐसा विटामिन होता है जो नष्ट हो जाता है, वह विटामिन होता है थायमीन। जी हाँ दोस्तों, D option is the right answer. और थायमीन को ही विटामिन बी वन को रासायनिक नाम थायमीन है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। थायमीन को विटामिन बी वन का नाम, रासायनिक नाम आपका थायमीन है। और विटामिन बी वन की कमी से कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी नामक रोग होता है। अगला दोस्तों कि प्रोटीन का स्रोत, सर्वोत्कृष्ट स्रोत कौन सा होता है? तो प्रोटीन का सर्वोत्कृष्ट स्रोत यहाँ पे सोयाबीन होगा, क्योंकि बयालीस से चवालीस परसेंट यहाँ पे प्रोटीन की मात्रा होती है। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग कौन सा होता है? तो विटामिन ए की कमी से होने वाले रोग आपको हो जाता है रतौंधी। First option is the right answer.
ठीक है, रतौंधी का मतलब होता है रात में जिसे कम दिखाई देता हो। ठीक है, विटामिन ए के मुख्य स्रोत क्या-क्या होते हैं? सबसे पहला होता है यकृत का तेल, गाजर, पपीता, आम, टमाटर, मक्खन, ये सारी चीज़ें खाना चाहिए जिनको रात में कम दिखाई देता हो या रतौंधी नामक बीमारी हो। अगला, किसी या किस विटामिन की कमी से घाव से रक्त का बहना नहीं रुकता है? देखिए, आपके अगर विटामिन के की कमी है तो इससे जो घाव में जो हमारा देखते होंगे कहीं भी चोट लगती है तो ब्लड जो है थोड़ा सा बहता है और जाम हो जाता है, यानी थक्का जम जाता है, ब्लड का, खून का थक्का जम जाता है। ठीक है, अगर जिनका थक्का नहीं जमता उनके पास बीमारी होती है विटामिन के की। ठीक है, विटामिन के का रा-, रासायनिक नाम क्या है? नेफ्थोक्विनोन। क्या है? नेफ्थोक्विनोन इसका रासायनिक नाम है। और ब्लड क्यों जमा हो जाता है? क्योंकि विटामिन के में एक जो है प्रोथ्रोम्बिन रसायन होती है। क्या होता है विटामिन के में? प्रोथ्रोम्बिन रसायन होता है जो रक्त जमाने का कार्य करता है। अगला है, रक्त का थक्का बनाने में सहायक कौन होता है? तो सभी लोग जानते हैं आपका ऑप्शन विटामिन के ही होगा। ठीक है, और विटामिन के के प्रमुख स्रोत कौन-कौन से हैं? आपका दूध है, मक्खन है, अंडा, आलू, टमाटर, पालक, हरी सब्जियां इत्यादि, ये सारे विटामिन के के प्रमुख स्रोत हो जाते हैं। अगला, यदि एक अध्यापक आलू, चावल, ब्रेड, शक्कर के उदाहरणों का सहारा लेता है तो वह क्या पढ़ाना चाहता है? तो कोई देखिए, जब आपकी नियुक्त होगी, आप लोग अध्यापक अध्यापिका बनेंगे, कक्षा में जाएंगे, पढ़ाएंगे और एक अध्यापक को देखेंगे, अगर अध्यापक यानी आप अगर आलू, चावल, ब्रेड लेकर, शक्कर लेकर उदाहरण देकर बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो ऐसा पढ़ाना क्या होगा या क्या पढ़ाना चाह रहे हैं? तो आप जो है कार्बोहाइड्रेट्स की बात कर रहे हैं, जो कि सारी चीज़ें किसके एग्जाम्पल्स हैं आपके? कार्बोहाइड्रेट के एग्जाम्पल्स। और प्रोटीन के एग्जाम्पल्स कौन-कौन हो जाते हैं? अंडा, मांस, मछली, सोयाबीन, ये सारे प्रोटीन के स्रोत हो जाते हैं। अगला, किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है? तो अगर आपके पास विटामिन के की कमी है तो इससे रक्त का छक्का, रक्त का थक्का आपके नहीं जमेगा, यानी चोट लगेगी तो खून आपका बंद नहीं होगा। अगला है, रमन को उसके पड़ोसी ने 4 किलो आंवला उपहार में दिया, वह मुरब्बा बनाने की योजना बनाता है, उसे किस तकनीक को अपनाने की ज़रूरत होगी? तो मुरब्बा किस तकनीक से बनाया जाता है? परिरक्षण विधि से बनाया जाता है। क्या होता है? देखिए, भोज्य पदार्थों को खराब ना होने से बचाने के लिए उसका परिरक्षण आवश्यक होता है और इस विधि में सिरका का तेल, नमक के प्रयोग से मुरब्बा अचार को संरक्षित किया जाता है। अतः रमन को आंवले का मुरब्बा बनाने में परिरक्षण तकनीक अपनाने की ज़रूरत पड़ेगी। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी खुराक में प्रोटीन अधिक में नहीं है? देखिए, आप सभी लोग जानते हैं पनीर, दालें, मांस, इसमें ज़्यादा जो है प्रोटीन की मात्रा होती है, लेकिन घी में जो है नाम मात्र की प्रोटीन मात्रा होती है, या कह सकते हैं घी में प्रोटीन नहीं होता है। ठीक है, तो दाल में प्रोटीन की मात्रा 20 से लेकर 35% तक होती है, मांस में 8 से 20% तक होती है, चीज़ अर्थात पनीर में 9% होती है। सबसे ज़्यादा किस में होता है? सोयाबीन में, ठीक है। अब सुमेलित वाला है, ईवीएस में एक दो प्रश्न ऐसे आएंगे ही आएंगे। तो यहाँ पे आपके ऑप्शंस दिए गए हैं, कटे घाव, समान ज्वर, आँख का सूजन, दांत का दर्द, और इसके ऑप्शन जो है आपके सामग्री दी गई है, ठीक है, आयुर्वेदिक कह सकते हैं। घरों में जो हमेशा आपके पाया जाता है, नीचे कूट वाला ऑप्शन दे दिया जाता है, ठीक है। देखिए हम अगर कटे घाव की बात करेंगे तो कटे जहाँ भी चोट लग जाती है सभी लोग जानते हैं हल्दी का चूर्ण घर में लगाया जाता है। अगर सामान्य ज्वर बुखार आता है तो उसके लिए क्या मेथी के बीजों की चाय बना के दे दी जाती है। अगर आँख में सूजन आ जाता है उसके लिए क्या किया जाता है, धनिया के बीज लगा दिया जाता है पीस करके। अगर दांत में दर्द आ रहा है तो हींग का चूर्ण लगा दिया जाता है। ये सारे घर में उपलब्ध है, तो सुमेलित कर लेना है। जब सुमेलित करेंगे तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। सुमेलित आपके ऑप्शंस पे कटे घाव के लिए हल्दी का चूर्ण, सामान्य ज्वर के लिए मेथी के बीजों का प्रयोग, आँख के सूजन के लिए ताज़े धनिया के बीजों का प्रयोग किया जाता है और दांत के दर्द के लिए हींग का चूर्ण का प्रयोग किया जाता है। अगला प्लेग क्या है दोस्तों, अक्सर कई बार पूछा गया है और पूछा जाएगा, लेकिन प्रश्न को जो है एक वैरायटी दे देते हैं। जैसे आजकल हर एक बढ़ते इस भारत में, डिजिटल भारत में एक अलग चीज़ें आ गई हैं, फैशन का ज़माना है, इसी प्रकार प्रश्न पर भी अब फैशन आ चुका है। और प्रश्न पर फैशन का मतलब है प्रश्न को बड़ा कर देना, कुछ स्टेटमेंट, कहानी, कथन जोड़ देना। तो प्लेग क्या है दोस्तों, प्लेग एक हमारा जीवाणु जनित बीमारी हो जाता है। प्लेग क्या है, एक जीवाणु जनित बीमारी है। और कैसी बीमारी है, एक संक्रामक रोग हो जाता है। और किसके कारण होता है, ये पास्टुरेला पेस्टिस नामक एक जीवाणु होता है जिसके कारण यह प्लेग फैलता है। प्लेग से क्या होता है, मानव को जो फेफड़ा प्रभावित होता है, चूहा प्लेग रोग का वाहक होता है। प्रश्न आ गया कि प्लेग रोग का वाहक कौन होता है, किसके द्वारा, तो चूहा यहाँ पे होता है। और इसका अन्य नाम भी है, ब्लैक डेथ के नाम से भी ज़्यादा जाना जाता है, ताउन पेस्ट के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। दोस्तों ज्वर नियंत्रण में आमतौर पर सबसे अधिक प्रयोग की जाने वाली औषधि कौन सी होती है? ज्वर नियंत्रण करने के लिए, बुखार को कम करने के लिए, और सबसे ज़्यादा पैरासीटामोल ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। और नॉर्मल आपको two hundred, hundred M G से मिलने लगता है। अगर नॉर्मल है तो टू हंड्रेड एम जी ले लेते हैं, अगर फाइव हंड्रेड एम जी है या सिक्स हंड्रेड तो उसको आधा टेबलेट लेते हैं, ठीक है। ये नॉर्मल सी बात कह सकते हैं। आइए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की कि निम्नलिखित में से कौन सा स्वास्थ्य अस्थियों के लिए आवश्यक होता है? Potassium, calcium vitamin E, calcium vitamin C, calcium एवं विटामिन डी। देखिए स्वास्थ्य अस्थि अर्थात हड्डी, स्वस्थ हड्डी अगर आपको चाहना है तो उसके लिए आपके कैल्शियम और विटामिन डी की आवश्यकता जरूर हो जाती है, ठीक है। चलिए अब उन प्रश्नों को बात करेंगे जो संभावित होगा। अभी तक हमने उन प्रश्नों की बात की जो सी टेट में या अदर टी टी एग्जाम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे गए थे और रिपीट हो सकते हैं। अब उन प्रश्नों की बात करेंगे जो संभावित प्रश्नों के दृष्टि से। दोस्तों शहद का प्रमुख घटक कौन सा होता है?
देखिए शहद का जो प्रमुख घटक होता है वह आपका कौन सा हो जाएगा? वह होता है fructose. D option is the right answer. इसके बाद अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, विटामिन या खनिज लवण। तो सबसे अधिक ऊर्जा कौन प्रदान करता है? अभी हम आपको बता भी चुके हैं, सभी लोग बताइएगा क्या चीज़ें होना चाहिए जो आपके शरीर में जो है ऊर्जा प्रदान करती है। <clears throat> कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, विटामिन, खनिज लवण। बात करेंगे प्रश्न की, एंजाइम मूल रूप से क्या होता है? देखिए एंजाइम जो होता है वह मूल रूप से आपका प्रोटीन होता है। इसके बाद है कि सबसे अधिक प्रोटीन किसमें पाई जाती है? तो सबसे अधिक प्रोटीन सोयाबीन के दानों में पाई जाती है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है। जो आपका शरीर, हमारा शरीर है, जो विटामिन ए कहाँ पर भंडारित होता है? तो ये दोस्तों आपके यकृत में जो है भंडारित होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक विटामिन ए का प्रचुर स्रोत है? तो विटामिन ए का जो प्रचुर स्रोत आपको बताना है, प्रचुर स्रोत बताना है, वो हम आपको बता चुके हैं, वो होता है आम। क्या होगा? विटामिन ए का प्रमुख स्रोत यहाँ पे आम इज द राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पैकेट का दूध संरक्षित किया जाता है। जो पैकेट में दूध मिलता है, ए, कई सारे कंपनियों के मिलते हैं, वह किसके द्वारा संरक्षित किए जाते हैं? क्योंकि दूध अगर होगा तो फट जाएगा, तो उसे जो है पाश्चरीकरण द्वारा जो है संरक्षित किया जाता है। किसके द्वारा? पाश्चरीकरण के द्वारा। कुपोषण नहीं है, तो क्या कुपोषण नहीं होता है? तो सभी लोग जानते हैं, पोषण की कमी, प्रतिरोधक क्षमता की कमी, बौद्धिक क्षमता में कमी, ये सारे कुपोषण हैं। लेकिन अगर उचित शारीरिक विकास हो रहा तो इसे कुपोषण नहीं कहा जाएगा। इसलिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस यहाँ पे हमारा थर्ड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद है विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? सभी लोग बताइएगा। तो सभी लोग जानते होंगे, दिवसों से एक दो प्रश्न आ ही जाते हैं। तो विश्व एड्स दिवस आपका एक दिसंबर को मनाया जाता है, फर्स्ट दिसंबर। अगला प्रश्न है, भारत में पल्स पोलियो टीकाकरण कार्यक्रम जो है कब आरंभ किया गया था? जी हाँ, भारत में पल्स पोलियो टीकाकरण कार्यक्रम जो है कब आरंभ किया गया था? तो उन्नीस सौ पंचानवे में जो है इसे आरंभ किया गया था, शुरुआत की गई थी। दोस्तों निम्नलिखित में से किसमें कोबाल्ट होता है? अब कोबाल्ट किसमें होता है, अगर आपको पता है कमेंट अवश्य बताइएगा। कोबाल्ट की बात करते हैं तो विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट होता है। क्या हो जाएगा? Vitamin B twelve is the right answer. Vitamin जो खट्टे फलों में पाया जाता है तथा चर्म को स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी होता है। चर्म अर्थात चमड़ी को, चर्म रोग होता है। अगर विटामिन कौन सा खट्टे फलों में पाया जाता है तो खट्टा फल है, अर्थात विटामिन सी की बात हो रही है। ठीक है, त्वचा संबंधी बीमारियां हैं तो विटामिन सी के जो ज़्यादा स्रोत होते हैं उन्हें खाना चाहिए।
आंवला, संतरा, नींबू, टमाटर। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों में रक्त आता है और दांत हिलने लगते हैं? जी हाँ, अक्सर आपने देखा होगा मसूड़ों से ब्लड निकल आता है, रक्त आ जाता है, खून निकलने लगता है, दांत भी हिलने डुलने लगते हैं। ये एक विटामिन की कमी से होता है और वह कौन से विटामिन है? वह है विटामिन सी। इसके बाद अगला प्रश्न, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो सभी लोग जानते हैं विटामिन सी का जो रासायनिक नाम हो जाता है वह आपका हो जाता है एस्कॉर्बिक अम्ल। क्या होगा? एस्कॉर्बिक अम्ल इज द राइट आंसर. इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस युग में सही सुमेलित नहीं दिया गया है? विटामिन और उसके रासायनिक नाम दिए गए हैं या विटामिन या उसके रोग दिए गए हैं, कौन-कौन से होते हैं। देखिए यहाँ पे थायमीन दिया गया है, तो थायमीन से यानी विटामिन ए कमी से बेरी बेरी रोग, एस्कॉर्बिक अम्ल स्कर्वी होता है, विटामिन के से रक्त का जमना होता है, विटामिन ए से वर्णांधता होती है। <clears throat> अब इसमें से बताना है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। अब आपको कमेंट करके बताना है कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है या कौन सा सुमेलित है। ठीक है, चलिए सभी लोग, आई होप सभी लोग कमेंट करेंगे और हमें यहाँ पे अवश्य बताएंगे इसका सटीक आंसर क्या होगा। दोस्तों केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? देखिए जब भी केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान की संस्थान की बात की जाएगी, यह हमारे मैसूर में स्थित है। एलिसा जांच किस रोग की पहचान करती है? तो एलिसा जांच जो की जाती है यह आपके एड्स जांच के लिए की जाती है। अगला, केंद्रीय औषधि शोध संस्थान सी डी आर आई स्थित है, किस पर स्थित है सभी लोग बताइएगा। तो ये दोस्तों आपके लखनऊ में, नवाबों के शहर लखनऊ पर स्थित है। <clears throat> इसके बाद मिलान करना है, रतौंधी, स्कर्वी, रिकेट्स, रक्ताल्पता दिया गया है और सामने विटामिन दिए गए हैं, इनको मिलाना है और सही सटीक आंसर बताना है। देखिए सभी लोग जानते हैं रतौंधी विटामिन ए की कमी से होता है, स्कर्वी आपके विटामिन सी की कमी से होता है, जो रक्ताल्पता होती है वह आपकी किसकी कमी से होती है, तो रक्ताल्पता आपको बताना है। विटामिन बी वन रिकेट्स यानी कि हड्डियों से संबंधित कमजोरी, तो वह विटामिन डी होता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारा फोर्थ ऑप्शन दिया गया है वह यहाँ पे सही हो जाएगा। अब अगला उसी प्रकार से है और दिया गया है कि बीमारियों और उसके जांच को सही रूप में दोनों के स्तंभों में बताना है। बीमारियां और उसकी जांच यहाँ पे दी गई है कि किस बीमारी के लिए कौन सी जांच की जाती है। देखिए विडाल जो टेस्ट होता है किस बीमारी के लिए होता है? टाइफाइड के लिए होता है। जो डिक टेस्ट किया जाता है यह किसके लिए किया जाता है? तो स्कारलेट फीवर के लिए डिक टेस्ट किया जाता है।
इसके बाद टार्निकेट टेस्ट किसके लिए किया जाता है? तो ये आपके डेंगू बुखार के लिए टार्निकेट टेस्ट किया जाता है। आर ए फैक्टर टेस्ट किसके लिए किया जाता है? तो ये आपके गठिया के लिए किया जाता है। और एलिया टेस्ट किसके लिए किया जाता है? एड्स के लिए किया जाता है, जो हम आपको बता चुके हैं। यानी जो आपको पहला ऑप्शन कूट वाला दिया गया है वह हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। नो डाउट सभी लोग समझ गए होंगे अच्छे तरीके से। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी जल द्वारा नहीं होती? देखिए जल द्वारा जो बीमारियाँ होती हैं वह टाइफाइड होगा, अमीबस होगा, हैजा होगा, लेकिन जो फ्लू बीमारी होती है ये जल द्वारा नहीं होती, यानी जल के माध्यम से ये नहीं फैलती है। अगला प्रश्न है, शरीर के अंदर लौह की कमी से उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा होता है? तो शरीर के अंदर अगर लौह तत्व की कमी है तो वह आपकी रक्तहीनता होगी। क्या होगी? रक्तहीनता नामक बीमारी हो जाएगी। निम्नलिखित में से किसका कैंसर के उपचार में उपयोग किया जाता है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि कोबाल्ट जो 60 होता है इसका उपयोग कैंसर में उपचार के लिए किया जाता है। अगला है, मिनी माता रोग का कारण क्या होता है? तो मिनी माता जो रोग होता है इसका कारण होता है पारा। क्या होगा? पारा। अगला प्रश्न है, जापानी इंसेफेलाइटिस का कारक होता है कौन होता है? तो ये आपका कहला जाता है विषाणु। B option is the right answer. आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में युगों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? देखिए आप सभी लोग जानते हैं, सभी सर्वज्ञ व्याख्याता लोग हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं कि थायमीन का बेरी बेरी होता है, विटामिन डी सूखा रोग यानी रिकेट्स की बात की जाती है, नियासिन पेलाग्रा की बात की जाती है, विटामिन के बंध्यापन ये नहीं, विटामिन ई में बंध्यापन होता है, बांझपन जिसे बोलते हैं, लेकिन विटामिन के में क्या होता है, रक्त अल्पता होती है। तो विटामिन जो सी ऑप्शन आपका सुमेलित नहीं दिया गया। कालाजार का संचार किससे होता है? तो जो कालाजार होता है इसका संचार जो होता है बालू मक्खी के द्वारा होता है। किससे होता है? बालू मक्खी के द्वारा होता है। अगला, चेचक के लिए टीके का आविष्कार किसने किया था? जो चेचक हो जाते हैं शरीर में धब्बे धब्बे हो जाते हैं, तो इसके लिए एक टीके का आविष्कार हुआ था और इस टीके का आविष्कार करने वाले कौन है? वह आपके एडवर्ड जेनर है। या कोई और है? सभी लोग बताइए, आपके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए। लुई पाश्चर का भी आपने नाम सुना होगा। मानव गुर्दे में पथरी निम्नलिखित में से किसकी वजह से बनती है? हमारे जो गुर्दे में पथरी बन जाती है किसकी वजह से, किस कारण से बनती है? तो वह आपके कैल्शियम ऑक्सलेट से बन जाती है। और तीसरा प्रश्न है, जो सूची करना है, इन सूचियों को मिलान करना है और फिर बताना है। सूची में प्लेग, एड्स, गंजापन, मलेरिया बीमारी दी गई है और अंत में प्रोटोजोआ, कवक, विषाणु, जीवाणु किसके द्वारा बीमारी होती है ये दिया गया है और ये आपको बताना है। देखिए अगर प्लेग की बात की जाती है, जीवाणु नामक बीमारी होती है।
और एड्स की बात की जाती है तो यह विषाणु नामक बीमारी होती है। जो गंजापन हो जाता है, बाल झड़ जाते हैं, यह कवक नामक बीमारी होती है। और जो मलेरिया होता है यह प्रोटोजोआ नामक बीमारी होती है। तो उल्टा चलना है आपको, फर्स्ट का फोर्थ, सेकंड का थर्ड, सी का सेकंड, फोर्थ का फर्स्ट, यानी जो आपका यहाँ पे बी ऑप्शन कह रहा है या सॉरी डी ऑप्शन जो कह रहा है वही आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। तो ये रहे evs के भोजन और स्वास्थ्य से संबंधित हमने महत्वपूर्ण चैप्टर कंप्लीट किया। इसी तरह डेली चैप्टर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है करने वाले हैं, साथ ही साथ प्रीवियस क्वेश्चंस भी करते हैं, किस लेवल के प्रश्न पूछे जाते हैं और आने वाले जो संभावित टॉप सेलेक्टेड क्वेश्चन होने वाले हैं। तो 11:30 में आपको evs की क्लास मिल जाती है और सेवन टू सेवन थर्टी में आपको सीडीपी बाल विकास की क्लास मिल जाती है। तो अटेंड करना, अपनी तैयारी को बेहतर करना है और 150 में से 120 प्लस का स्कोर अवश्य आप लोग प्राप्त करेंगे। तो आइए मिलते हैं आपकी अगली क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी।